हेलो फ्रेंड्स, हमारे यूट्यूब चैनल इसका हाई एलिवेटेड क्लासेस में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम chemical reaction एंड equation का पार्ट थ्री लेके आए हैं, जिसमें अपन डिस्कस करेंगे balancing ऑफ chemical equation. और ये गारंटी है कि ये वीडियो देखने के बाद आप 10 सेकेंड में 10 सेकेंड में कोई सी भी रिएक्शन बैलेंस कर लेंगे। देखिए ये जो रिएक्शन लिखी हुई है, पहले तो आप इसमें देखिए, यह एफ ई एक कंपाउंड है, एच टू ओ एक कंपाउंड है और F E three O four एक कंपाउंड है, एच टू एक कंपाउंड। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सब नंबर्स के आगे ए बी सी डी लिख देना है सीरियल नंबर से। जैसे एफ ई के आगे ए लिख देना है, जैसे A F E B H two O है ना, C F E three O four plus D H two, बस इतना ही करना है। अब देखिए आप, ये फर्स्ट स्टेप हो गई, स्टेप वन हो गई ये, ठीक है। अब स्टेप टू में क्या होगा, देखिए स्टेप टू में कुछ नहीं करना है अपन को, स्टेप टू में अपन को कुछ नहीं करना है। बस स्टेप टू में क्या करना है कि जैसे ये ए है, ये ए को इससे मल्टीप्लाई करना है कि एफ ई कितने हैं यहाँ पे, और सिर्फ जैसे एफ ई का एफ ई से कंपेयर होगा, एच का हाइड्रोजन का हाइड्रोजन से, ऑक्सीजन का ऑक्सीजन से। मतलब आपको करके बताता हूँ। जैसे यहाँ एफ ई एक ही है, तो एफ ई मतलब कि यहाँ पे कितने कंपाउंड है एफ ई के, एक ही है, तो ए का मल्टीप्लाई हो गया वन से तो वन आ गया। अब इक्वल टू में इधर एक भी नहीं तो अपन ने इक्वल टू लगा दिया क्योंकि बीच में साइन आ गया था। अब इधर देखिए एफ ई कितने हैं, तीन हैं, तो थ्री का मल्टीप्लाई हो गया सी से। अब अपन हाइड्रोजन के ऊपर आते हैं, हाइड्रोजन इधर कितने हैं, दो हैं, और पर पूरे हाइड्रोजन वाले कंपाउंड के आगे है क्या आखिर, बी है ना, तो बी का टू से मल्टीप्लाई हो गया है ना। अब इधर और तो है नहीं कुछ हाइड्रोजन, अब इक्वल टू का साइन लगा देंगे। अब इधर कितने हाइड्रोजन है, इधर भी दो हैं, तो डी का टू से मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है। अब अपन कुछ नहीं करेंगे, आगे और देखेंगे, ऑक्सीजन के लिए देखेंगे। अब इधर ऑक्सीजन कितना है, एक है, तो बी का मल्टीप्लाई वो होगा वन से, तो बी आएगा। अब इक्वल्स टू में आए अपन, इधर इधर कितने ऑक्सीजन है, चार है ना ऑक्सीजन, तो अब फोर का मल्टीप्लाई हो जाएगा सी से, तो फोर आ जाएगा, ठीक है। अब कुछ नहीं करना है, कोई भी एक नंबर को वन मान लेना। मान लीजिए अपन ने लेट कर लिया कि ए इक्वल्स टू वन है, क्या A equals to one let कर लिया अपन ने, तो अब अपन को कुछ नहीं करना है, बस सिंपल इसमें अपन को करते जाना है सॉल्व। ए वन आ गया तो सी क्या आ जाएगा, वन बाय थ्री आ जाएगा सी। आप देख रहे हो अगर वन रखते हैं यहाँ तो सी क्या आ जाएगा, वन बाय थ्री आ जाएगा। सी अपन के पास आ गया, ए आ गया। अब अपन को बी और डी निकालना है। बी तो सिंपल ही आ जाएगा, जब डी आ गया तो बी आ जाएगा, मतलब कि सी आ गया तो बी आ जाएगा, सॉरी सी आ गया तो बी आ जाएगा। अब देखिए सी रखा तो बी अपन को ऑटोमेटिकली मिल गया फोर बाय थ्री। अब ए बी सी आ गया, अब डी चाहिए तो डी भी बी के द्वारा आ जाएगा। तो देखिए बी इक्वल्स टू मतलब two D equals to two into B की वैल्यू फोर बाय थ्री, तो यहाँ से डी कितना आ गया फोर बाय थ्री। अब कुछ नहीं करना है, इसको सीधे सीधे उठा के ये जो अपनी इसकी वैल्यू आई है, ये ए की है, सी की है और ये जो बी की है और ये डी की है, इस equation में सिंपल ही रख देना ए बी सी डी की जगह। देखिए अपन रखते हैं आगे, ये देखिए इधर पे अपन रख रहे हैं। ए की वैल्यू कितनी आई थी one, F E plus B की वैल्यू कितनी आई थी, बी की वैल्यू यहाँ पे आई थी अपनी फोर बाय थ्री, इसको भी लिख लिया, एच टू ओ ये भी मल्टीप्लाई में रहेगी। अब यहाँ आ गया एरो लगा दिया अपन ने। आप सी की वैल्यू लिखनी, सी की वैल्यू आप बताइए कितनी थी, सी की वैल्यू थी अपनी one by three, one by three C की वैल्यू रखा, F E three O four, D की वैल्यू कितनी थी four by three H two. अब कुछ नहीं, ये रख दिया। अब आप देखिए ये किसमें फ्रैक्शनल फॉर्म में है, तो अपन को इसको हटाने के लिए क्या करना पड़ेगा, पूरी equation को अपन को थ्री से डिवाइड करना पड़ेगा। थ्री से डिवाइड करेंगे तो देखिए यहाँ पे एफ ई थ्री हो गया, ये थ्री यहाँ कैंसिल हो जाएगा, फोर एच टू ओ हो जाएगा। अब यहाँ भी ये थ्री आएगा वो वाला, तो यहाँ भी थ्री थ्री कैंसिल हो जाएगा। समझ नहीं पा रहा आप देखिए ये थ्री का मल्टीप्लाई हुआ तो ये थ्री यहाँ भी आएगा। देखिए कहाँ कहाँ आएगा, यहाँ आएगा एक तो ये थ्री मल्टीप्लाई होगा तो ठीक है, ये देखिए यहाँ आएगा, यहाँ आएगा, यहाँ आएगा और यहाँ आएगा, तो ये थ्री कट जाएगा, इधर से ये कट जाएगा, इधर से ये कट जाएगा, पर यहाँ बचा रह जाएगा। तो देखिए अपन ने यहाँ लिखा, यहाँ काट दिया, अब यहाँ भी कट जाएगा, ठीक है ना। कोई डाउट हो तो बोल देना, कमेंट करके आप बता सकते हो अगर आपको कोई डाउट हो तो। ये देखिए अब आप देखिए कहीं भी कंपेयर कर लीजिए, यहाँ एफ ई थ्री है, यहाँ भी थ्री है। देखिए रिएक्शन चेक कैसे करते हैं कि अपनी बैलेंस हुई है कि नहीं, नंबर ऑफ कंपाउंड देखने पड़ते हैं, मतलब रिएक्टेंट में कितने हैं, प्रोडक्ट में कितने हैं। यहाँ आयरन तीन है, यहाँ भी तीन है, या हाइड्रोजन फोर टू द एट, यहाँ भी एट, यहाँ ऑक्सीजन फोर, यहाँ भी अपने ऑक्सीजन फोर। अब आपको प्रूफ मिल गया ना ये बैलेंस होगी। और ये देखिए कितना शॉर्ट मेथड था, अगर आप और कोई मेथड से जाते हैं ना हीट एंड ट्रायल मेथड से, तो बहुत लेंदी हो जाता है। इसमें कुछ नहीं करना है, पहले step A B C D लेना है, उनको फिर कंपेयर करके उनकी वैल्यू लिख देना है और बस सॉल्व कर लेना। देखिए आपको एक क्वेश्चन और समझाता हूँ, अगर एन सी ई आर टी का मैं आपको एक क्वेश्चन लेके बताता हूँ और अच्छे से। एक बार में कोई भी चीज़ क्लियर नहीं होती, माइंड नई चीज़ को देखता है ना तो जल्दी एक्सेप्ट नहीं करता। तो आपको इसके और एग्जाम्पल अपन सॉल्व करते हैं। देखिए अपन अब सॉल्व करेंगे इसका ये वाला एग्जाम्पल। देखिए एन सी ई आर टी के एक्सरसाइज अपन सॉल्व करने जा रहे हैं। आप मान लीजिए अगर आपने ये मतलब अच्छे से वीडियो देख लिया तो आप कोई भी इक्वेशन को चुटकियों में सॉल्व कर पाएंगे दस सेकंड में, सिर्फ और सिर्फ दस सेकंड में। देखिए अपन लेते हैं कोई सी भी रिएक्शन ले लिया, अपन ने ले लिया N A C L plus A G N O three और A G C L plus N A N O three. ठीक है, अब अपन इसको देखिए, आपको मैं ये बैलेंस करके दिखाऊंगा उसी मेथड से। पहले स्टेप आप बताइए क्या थी। सबसे पहले सब में क्या लिखना है, यहाँ ए लिखना है, यहाँ बी लिखना है, यहाँ सी लिखना है, यहाँ डी लिखना है। अब तो आपको खुद को पता चल रहा होगा ना क्या लिखना है। तब देखिए सबसे पहले क्या लिखना है, A, A N A C L plus B A G N O three plus C A G C L plus D N A N O three. और मान लीजिए balancing of chemical equation से बोर्ड में क्वेश्चन मेनली आता ही आता है, खास करके एमपी बोर्ड में। मान लो ये आपको फ्यूचर में कभी भी हमेशा ही काम आएगा। केमिस्ट्री जो अगर पीसीएम लेने वाला है या पीसीबी लेने वाला है तो balancing तो उसको आनी चाहिए केमिस्ट्री में, ये बेसिक चीज़ होती है, ये आगे नहीं बताएंगे आपको टीचर। तो ये देखिए, अब देखिए आप अपन को पहले क्या लेना है, कोई कंपाउंड ले लिया एन ए सोडियम। अब देखिए यहाँ पे ए क्या करना है, सिंपली ए को मल्टीप्लाई करना है कि कितने नंबर ऑफ कंपाउंड है। यहाँ तो कितना है, वन है, कुछ नहीं है, तो ए का वन से मल्टीप्लाई होगा तो ए आ गया। अब यहाँ देखते हैं, यहाँ कहीं ए दिख रहा है आपको? नहीं दिख रहा है, एन ए सॉरी। अब देखिए यहाँ दिख रहा है नहीं, पर यहाँ है। अब यहाँ क्या करना है, डी को इससे मल्टीप्लाई करना है, इधर कितने कंपाउंड है तो कितने हैं, एक है, तो डी मल्टीप्लाई हो गया वन से तो डी आ गया। अब सी एल से करना है। देखिए एन ए का तो कंपैरिजन हो चुका है, मतलब एन ए का इधर भी ए, ए को एन ए से कर लिया, सोडियम से कर लिया, इधर भी कर लिया था। तो अपन अब आते हैं सी एल के ऊपर। तो देखिए सी एल, सी एल जो कंपाउंड है वो एक पूरे कंपाउंड के अंदर आया है, तो सी एल के आगे है क्या आखिर में ए, और ए का मल्टीप्लाई करेंगे इधर कितने नंबर ऑफ सी एल है, तो यहाँ one number of C L है, तो यानी कि ए आ गया। यहाँ देखिए यहाँ आपको सी एल नहीं दिख रहा, अब यहाँ है, तो यहाँ देखिए सी का मल्टीप्लाई करेंगे, इधर कितने नंबर ऑफ़ सी एल हैं तो एक है तो यहाँ पे भी सी आ गया सिंपली। अब अपन जाते हैं आगे, अब ए जी पे आते हैं तो ए जी के आगे क्या है, बी। तब देखिए बी को मल्टीप्लाई करेंगे कितने नंबर ऑफ़ सिल्वर है, यानी कि ए जी एक है तो बी आ गया सिंपली। अब देखिए यहाँ कुछ नहीं है, सॉरी ये यहाँ पे इक्वल्स टू का साइन आएगा, इक्वल्स टू का नहीं रिएक्शन का साइन आएगा, मतलब रिएक्शन इससे डायरेक्शन में परसीड हो रही है, हो रही है। तो देखिए अब यहाँ पे आप देखिए कि कितने नंबर ऑफ़ सिल्वर हैं, तो यहाँ वन है तो बी का मल्टीप्लाई हो गया वन से। अब यहाँ देखिए कितने हैं, यहाँ भी वन है तो सी का मल्टीप्लाई हो जाएगा वन से। अब देखिए अगर यहाँ एक और सिल्वर होता तो क्या करते, कुछ नहीं, अगर इस साइड होता तो इस साइड के सी के साथ प्लस करके लिख देते, अगर इस साइड होता तो इधर प्लस करके लिख देते। अगर मान लो इस साइड एक और सिल्वर होता तो उसको भी प्लस करके लिख देते सिल्वर को, अगर होता तो यहाँ पे, ठीक है। अगर यहाँ पे होता तो यहाँ पे लिख देते प्लस करके, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे सिल्वर का भी हो गया। अब आते हैं अपन नाइट्रोजन पे, तो देखिए बी का किससे मल्टीप्लाई होगा, कितने नंबर ऑफ़ नाइट्रोजन है, तो वन नंबर है तो बी वन सा बी आ गया। अब यहाँ देखिए यहाँ कितने नंबर ऑफ़ नाइट्रोजन है, यहाँ भी वन नंबर ऑफ़ नाइट्रोजन है, तो डी का मल्टीप्लाई होगा वन से तो डी आ गया। ये तो बहुत ही ईजी नज़र आ रही है, कुछ इसमें कुछ कॉफिशेंट नहीं आ रहा है, कुछ ऐड नहीं हो रहा है, सिंपल ही हो जाएगा ये तो। अब देखिए अब अपन ऑक्सीजन पे आते हैं। अब देखिए बी का मल्टीप्लाई होगा नंबर ऑफ़ ऑक्सीजन पे। अब देखिए अब आपको कुछ नंबर देखने को मिलेगा, तो थ्री बी इक्वल्स टू में इधर मल्टीप्लाई होगा अब डी का थ्री डी। अब कुछ नहीं करना है, देखिए अभी तक अपन ने क्या किया, मैं एक बार और रिवाइज कर लेता हूँ। रिएक्शन में कुछ नहीं है, सबसे पहले आपको हर एक कंपाउंड के आगे ए बी सी डी लिख देना है, कुछ नहीं करना है। फिर देखिए ए बी सी डी लिखने के बाद क्या करना है, जैसे अपन पहले ए को ले लेते हैं, मान लो अपन मतलब कि ऐसे नहीं सोडियम को ले लिया, सोडियम के आगे कौन सा नंबर लिखा है, कौन सा अल्फ़ाबेट लिखा है, ए, तो ए को मल्टीप्लाई करो कितने नंबर ऑफ सोडियम है, इधर इधर नहीं है, इधर आ गई इक्वल्स टू का साइन लगा दिया। अब इधर देखो कितने नंबर ऑफ सोडियम है, एक है, तो डी को मल्टीप्लाई कर दो वन से, और बस कुछ नहीं। सोडियम का सोडियम के साथ कंपैरिजन किया, क्लोरीन का क्लोरीन के साथ, सिल्वर का सिल्वर के साथ, नाइट्रोजन का नाइट्रोजन के साथ और ऑक्सीजन का ऑक्सीजन के साथ। सिंपल ही, कोई इसमें फंडा ही नहीं है, बिल्कुल बहुत ही ईजी मेथड है। अब देखिए अब अपन किसी भी एक कंपाउंड को वन मान लेते हैं, तो मतलब अपन ने डी इक्वल टू वन मान लिया तो ए भी वन हो गया। अब यहाँ पे सभी वन हो जाएगा, कुछ इसमें होना ही नहीं है। अब देखो यहाँ पे ए वन हो जाएगा, ए वन हो गया, और क्या क्या चीज़ें इसमें वन हो जाएगी बताइए आप। बी भी वन हो जाएगा, क्यों? जब ए वन तो डी वन, डी वन तो ए वन, ए वन तो सी भी वन, और सी वन तो बी भी वन, तो ए बी सी डी सबकी वैल्यू वन वन आ रही है। यानी कहने की बात ये है, ये तो रिएक्शन पहले से ही बैलेंस थी। अब देखिए उसने कितना घुमाया, पर अपन ने उसको प्रूफ कर लिया ना कि अपना मेथड सही है। अब आप देखिए ए बी सी डी सबकी वैल्यू रखिए वन, रख दी अपन ने, कुछ नहीं करना है, सिंपली ए की वैल्यू वन रखी तो N A C L plus B की वैल्यू वन रखी A G N O three, C की वैल्यू वन रखी A G C L, D की वैल्यू रख वन रखी N A N O three. अब देखिए यहाँ पे सोडियम एक है, यहाँ भी एक है, यहाँ पे एक है, यहाँ भी एक है, यहाँ सिल्वर एक है, यहाँ भी एक है, यहाँ क्लोरीन एक है, यहाँ भी है, यहाँ नाइट्रोजन एक है, यहाँ भी नाइट्रोजन, यहाँ ऑक्सीजन थ्री है, यहाँ भी ऑक्सीजन थ्री। तो ये मतलब कि मैंने आपको समझाने के लिए अलग क्वेश्चन किया कि पहले आप रिएक्शन देख लें। कई बार एग्ज़ाम मतलब जो पेपर बनाने वाले होते हैं बच्चों घुमा देते हैं, सोचते हैं बच्चों ने देखा क्वेश्चन आ गया chemical equation को बैलेंस करें, तो सीधे फार्मूला मेथड लगाने लगे, मतलब कोई भी फार्मूले के द्वारा करने लगे, कोई भी ट्रिक के द्वारा करने लगे। तो पहले आप चेक कर लें कहीं बैलेंस तो नहीं है, तो वही का वही आंसर लिख दें, पर ऐसा होता नहीं है एग्ज़ाम में। ये तो मैंने आपको दिया था क्वेश्चन। तो आप देखिए इन सबको देखिए और बैलेंस करिए, ये शॉर्ट ट्रिक है, कुछ नहीं करना। पहले हर एक कंपाउंड के आगे ए बी सी डी लिखना है, फिर उस कंपाउंड के आगे मतलब कोई भी एक नंबर ले लिया, एन ए ले लिया, कुछ भी ले लिया, तो एन ए के आगे देखो क्या ए, ए को मल्टीप्लाई करो, एन ए कितने कंपाउंड हैं, फिर इस साइड देखो कितने हैं, फिर अपन ने क्लोरीन ले लिया तो ए को नंबर ऑफ़ क्लोरीन से मल्टीप्लाई करो, इधर नम क्लोरीन के आगे क्या है सी को नंबर ऑफ़ क्लोरीन से मल्टीप्लाई करो। ऐसी कुछ नहीं, ये इक्वेशन बनाओ ऐसी, और फिर कोई एक, कोई भी एक नंबर को आप वन लेट कर सकते हो, किसी भी एनी नंबर, मतलब कोई भी डिजिट को, कोई भी अल्फ़ाबेट को, एनी अल्फ़ाबेट लेट ए, कोई भी अल्फ़ाबेट को आप वन लेट कर सकते हो। ए को मतलब मैक्सिमम क्या है, लोग भाग एक ही के पीछे भागते हैं, ए ए ए को लेट करते हैं। आप किसी को भी ये लेट कर सकते हो, आपकी कोई सी भी chemical equation सॉल्व हो जाएगी। अपन ने ये सॉल्व कर ली, ये सॉल्व कर ली, और आपको जब इस चैप्टर का सॉल्यूशन मिलेगा chemical equation का इन रिएक्शन का, तो आप अपन एन सी ई आर टी के पूरे क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं। तो उसमें बैलेंसिंग ऑफ क्वेश्चन, मतलब बैलेंसिंग का क्वेश्चन है सिक्स वाला क्वेश्चन, तो आप अगर और अच्छे से अपन एग्जाम्पल सॉल्व कर लेंगे सारे तो आपको और क्लियर हो जाएगा टॉपिक।